हेलो एवरीवन, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। सबसे पहले मैं आपको देखिए दो चीज़ें बताना चाहूँगा। सबसे पहले आप यहां से एक मोबाइल नंबर नोट कर लीजिए, seven zero eight zero six six seven three six seven. अब बोलोगे ये नंबर किसका है? ये नंबर मेरा नहीं है, खुश होने की ज़रूरत नहीं है। ये नंबर जो है स्कूल का है, वैकेंसी जहाँ से आई हुई है वहाँ की। अगर कोई डाउट होता है, कोई आपका आपके अंदर सवाल आ रहा हो कि इसका जवाब क्या होगा, तो इस नंबर को डायल कीजिए, आंसर आपको मिल जाएगा। तो चलिए, आर्मी पब्लिक स्कूल से रिक्रूटमेंट आई हुई है, PRT, TGT, PGT, काउंसलर की भी रिक्रूटमेंट आपको यहाँ पे दिखेगी। तो पूरी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में दे दी जाएगी। कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स ओपन रहता है मेरा। इंडिया डेमोक्रेसी है तो हम आपके बात को भी सुनेंगे, अपनी बात भी आपके सामने रखेंगे। तो कमेंट बॉक्स में आप अपनी समस्याओं को, डाउट को दर्ज करा सकते हो। एक और बात, कमेंट बॉक्स में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक भी मिल जाएगा, वहां से आप हमारे साथ टेलीग्राम पे जुड़ जाइए। अदरवाइज़ अगर वो लिंक काम ना करे तो डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है। अदरवाइज़ दोनों लिंक नहीं काम करता हो तो आप टेलीग्राम पे सर्च कीजिए ना Mithun Singh और हमारे साथ जुड़ जाइए। वहाँ लगभग पाँच हज़ार स्टूडेंट ज्वाइन कर चुके हैं। You must join that group for free PDF and latest update. तो वहाँ पे आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं, आगे आपकी मर्जी। आगे देखिए, आर्मी पब्लिक स्कूल की ऑफिशियल वेबसाइट पे मैं हूँ and you can see it here. यहाँ पे आपको देखिए कैरियर वाला ऑप्शन दिख रहा होगा। इस कैरियर वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है एंड आपके सामने सारी इंफॉर्मेशन वन बाय वन खुल जाएगी। देखिए अब आपके सामने खुल चुका है। देखिए ये जो डाउनलोड वाला ऑप्शन दिख रहा है ना आपको, यहाँ से एप्लीकेशन फॉर्म आप डाउनलोड करके भर रहोगे, पहली बात। दूसरी बात, अगर किन्हीं को क्वालिफिकेशन, एज वगैरह के बारे में जानना है, इस पर क्लिक करना है आपको। जैसे ही डाउनलोड करोगे पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगी। तो पहला डाउनलोड लिंक ये रहा, दूसरा ये है। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए कौन-कौन पोस्ट की रिक्रूटमेंट आई हुई है। देखिए जो मैंने मोबाइल नंबर बताया था ना, यहाँ पे एक बार फिर से आपको दिख जाएगा मोबाइल नंबर। देखिए पीजीटी केमिस्ट्री की रिक्रूटमेंट आई है, टीजीटी में Hindi, English, social studies, science, Sanskrit, mathematics, physical education, computer and art की रिक्रूटमेंट आई हुई है। पीआरटी के लिए आर्ट टीचर की रिक्रूटमेंट ओपन है और पैरामेडिक की भी रिक्रूटमेंट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। अब देखिए एक बात मैं आपको बता दूँ, यहाँ पे कोई फ़ी नहीं है, नो फी। जी हाँ, एक रुपये भी आपको पे करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपका सी टेट नहीं भी है तो भी यहाँ पे कोई आपको बॉन्डनेशन नहीं है कि सी टेट पास होना चाहिए, या फिर सी एस बी। अब ये क्या होता है, सेंट्रल स्क्रीनिंग बोर्ड, जिसका एग्जाम अभी हाल में ही होने वाला है। जो लोग भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर लेना चाहते हैं सी एस बी के, उन्हें जो है आपको क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा। यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लो, your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पे मेल कर लीजिए। अगर इंस्टाग्राम पे हो तो at the rate I Mithun Singh लगाकर मुझे सर्च कर लीजिए, आपको मेरी आईडी मिल जाएगी। वहाँ से आप मुझसे जुड़ सकते हो और क्वेश्चन पेपर के लिए आप बात कर सकते हो। आगे देखिए, आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे आना है और लास्ट डेट जो है इसकी 20 नवंबर 2021 है। तो 20 नवंबर 2021 से पहले पहले आपको क्या करना है, अप्लाई कर लेना है। I repeat, 20 नवंबर से पहले अप्लाई कर लेना है, कोई फ़ी नहीं है। इस एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड कीजिए और स्कूल का जो एड्रेस है वो आप यहाँ से देखिए। देखिए यहाँ से आपको दिख रहा होगा एपीएस फतेहगढ़ का। आपको जो है एपीएस फतेहगढ़ जैसे ही आप गूगल पे सर्च करोगे, देखिए यहाँ पे आपको जो है स्कूल की एड्रेस दिख जाएगी। इसी एड्रेस पे आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म भेज देना है। I repeat, ये जो है ऑल ओवर इंडिया से कोई भी अप्लाई कर सकता है। आप X Y Z study, I mean X Y Z, आप किसी स्टेट से बिलोंग करते हो, किसी डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हो, कोई चीज़ों को आपको ध्यान नहीं रखना है, आप अप्लाई कर सकते हो। एक और बात, नीचे देखिए मोबाइल नंबर भी दिया है स्कूल का, और मैंने पहले भी मोबाइल नंबर बता दिया था, तो वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। ये रहा ऑफिशियल वेबसाइट एपीएस फतेहगढ़, और ये उत्तर प्रदेश से रिक्रूटमेंट आई हुई है। Thank you so much for watching this video, have a great day.